यात्रा के पहले चरण में पीएम मोदी जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा के निमंत्रण पर G-7 शिखर सम्मेलन में।
Amazon वेब सर्विसेज जो है वो तकरीबन तेरह अरब डॉलर जो है वो इंडिया में लगाने लगा है बाय ट्वेंटी थर्टी, अगले छः तीन सौ अरब रुपए से ज़्यादा। अब आप इमेजिन कर लें कि अगर एक ट्रिलियन जो है वो तेरह अरब डॉलर बनता है, ठीक है जी, सो तीन सौ अरब जो है वो तीन चार अरब डॉलर के करीब वो लगा चुके हैं और वो कह रहे हैं कि हमें और पैसा लगाना है। जो
अच्छा दोस्तों, जापान ने भारत को यह बोला है कि UPI, हम लोग UPI नहीं करते, वो भीम ऐप और फलाना ढिमका जिद। अब क्या है कि जापान कहता है कि यार ये तो बड़ी अच्छी चीज है, ये तो मुझे भी चाहिए, तो भारत ने बोला ले लो, और भी देश कर रहे हैं आप भी ले लो।
अभी जो जो मीटिंग जो कल शुरू हो रही है ये G-7 की मीटिंग है। इस G-7 की मीटिंग में China is not invited to Japan, ना चाइना है। पहले G8 हुआ करता था लेकिन रशिया को निकाल दिया तो वो G-7 हो गई। तो अब G-7 में इंडिया को बुलाया गया।
मोदी का G-7 की बैठक में भाग लेने के लिए जापान पहुंचते ही एक साथ तीन घटनाएं हुई। पहला, पहले चीन को G-7 में बुलाया जाता था, अब की बार उसे नहीं बुलाया गया। दूसरी, Amazon ने, जो अमेरिका की बड़ी कंपनी है, 1300 करोड़ रुपए का भारत में निवेश करने का फैसला किया है और साथ ही जापान भारत का UPI लेने में इंटरेस्टेड है। इतनी बड़ी कामयाबी के बाद आगे की चर्चा सुनते हैं।
Amazon वेब सर्विसेज जो कि बेसिकली क्लाउड बिजनेस है Amazon डॉट कॉम का, वो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है, जिससे कम अज़ कम एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा जॉब्स इंडिया में क्रिएट होंगी। और ये जो इनका जो AWS जो है ये ऑलरेडी इंडिया के अंदर 300 अरब रुपए से ज़्यादा पैसे जो है वो 2016 से लेके 2022 के बीच में लगा चुका है, 300 अरब रुपए से ज़्यादा। अब आप इमेजिन कर लें कि अगर एक ट्रिलियन जो है वो तेरह अरब डॉलर बनता है, ठीक है जी, सो तीन सौ अरब जो है वो तीन चार अरब डॉलर के करीब वो लगा चुके हैं और वो कह रहे हैं कि हमें और पैसा लगाना है। जो पैसा उन्होंने 2016 से लेके 2022 में सात सालों में लगाया, वो कह रहे हैं कि अगले सात सालों में इससे हमने डबल ट्रिपल पैसा इंडिया के अंदर लगाना है। सो ये है वो डिफरेंस, ठीक है जी। और ये जो इंडिया की डिजिटल इकोनॉमी उठ रही है, इससे अपने बच्चों को फ़ायदा दें, इंडिया के साथ प्राइवेट सेक्टर को खोलें। और प्राइवेट सेक्टर तब खुल सकता है जैसे बिलावल गए इंडिया के अंदर हालात ख़राब वो इसको और कूल डाउन करें, टेम्परेचर को कूल डाउन करें इंडिया के साथ। जितना आप टेम्परेचर इंडिया के साथ कूल डाउन करेंगे, अपॉर्चुनिटीज जो है वो छलक के आएंगी। और उसमें देखें।
अच्छा दोस्तों, जापान ने भारत को यह बोला है कि UPI, हम लोग UPI नहीं करते, वो भीम ऐप और फलाना ढिमका जिद। अब क्या है कि जापान कहता है कि यार ये तो बड़ी अच्छी चीज है, ये तो मुझे भी चाहिए। तो भारत ने बोला ले लो, और भी देश कर रहे हैं आप भी ले लो। तो जापानीज क्या कह रहे हैं कि स्टडी कर रहे हैं UPI, और जापानीज कह रहे हैं यार ये हमें चाहिए। क्यों, मैं आपको बताता हूं। अब जैसे भारत का ना एक सिस्टम चला UPI का, मैं आपको पैसा दे सकता हूं, आप मुझे पैसा दे सकते हैं, कोई बीच में फीस नहीं है। अमेरिका में बैंक टू बैंक ट्रांसफर में कई डॉलर लग जाते हैं, बैंक टू बैंक ट्रांसफर में कई डॉलर लग जाते हैं। और यहां पे ऐसा सिस्टम बनाया है भारत सरकार ने कि मैं आपको एक हजार बार पैसे भेजूं एक दिन में, जीरो फीस। मतलब पर्सन को as an individual there is no fees. Can you imagine the beauty of this interface? क्या जबरदस्त चीज बनाई। अब लोग सीख रहे हैं यार, जापान जैसी कंट्री, जापान जैसी कंट्री कह रही है यार हमें बताओ ये तुम लोगों ने करा क्या, कौन सा सॉफ्टवेयर फिट करा है, हम लोग भी करेंगे। और डिजिटल इंटरऑपरेबिलिटी की बात कर रहे हैं, डिजिटल इंटरडिपेंडेंस की बात कर रहे हैं।
देखिए, अभी जो जो मीटिंग जो कल शुरू हो रही है, ये G-7 की मीटिंग है। इस G-7 की मीटिंग में China is not invited to Japan, ना चाइना है। पहले G8 हुआ करता था, लेकिन रशिया को निकाल दिया तो वो G-7 हो गई। तो अब G-7 में इंडिया को बुलाया गया, इंडिया is there meeting में कल जा रहे हैं नरेंद्र मोदी, जापान यहाँ पहुंच भी गए होंगे। And Narendra Modi is also coming to the US ना, स्टेट विजिट हो रही है। This is a very, मतलब साल में एक या दो स्टेट विजिट्स होते हैं। It is, इससे ज़्यादा इज्जत अफजाई अमेरिका नहीं कर सकता। This is the highest level of respect that America gives to another leader जब उनको स्टेट, बहुत बड़ा वाइट हाउस में there will be a banquet dinner जिसमें you know बहुत तारीफें वगैरह होगी। इससे पहले जो विजिट्स हुए थे नरेंद्र मोदी के, they were not state visits. मतलब इससे पहले भी वो आए हैं यूएन, यूएन के असेंबली मीटिंग।
Amazon वेब सर्विसेज ये कह रहे हैं कि हम तेरह अरब डॉलर इंडिया में लगाएंगे ट्वेंटी थर्टी तक, क्योंकि जो क्लाउड सर्विसेज की जो डिमांड है IT sector में, जो IT power house है इंडिया का, उसमें उसकी डिमांड बढ़ रही है। सो ये चीज़ें हैं और आबादी भी बढ़ रही है। सो आबादी तो पाकिस्तान की भी बढ़ रही है, पाकिस्तान की आबादी पच्चीस करोड़ से ज़्यादा जो है वो, तो हमें भी इन सर्विसेज की ज़रूरत पड़ सकती है और हमें, हमारे यूथ को भी या हमारे लोगों को भी इन चीज़ों की ज़रूरत है। सो इंडिया, और मुझे याद है कि पाकिस्तान के जो फॉर्मर एक प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन थे अहसन इकबाल, जो आजकल जेलों में हैं, इमरान खान के दोस्त हैं, इमरान खान के पार्टी के वर्कर हैं, वो ये कहते हैं भाई कि हम, हमारा जो नेबरिंग कंट्री है वो इंडिया और चाइना, और हम भी उनके साथ ग्रो करेंगे, लेकिन ये जो अपॉर्चुनिटी सिर्फ इंडिया के अंदर जा रही है, इसको कैसे कैश इन करना, ये तब हम कर सकते हैं जब इंडिया के प्राइवेट सेक्टर के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे होंगे। पाकिस्तानी प्राइवेट सेक्टर को ओपन अप होना चाहिए इंडियन प्राइवेट सेक्टर के साथ, और ये तभी हो सकता है जब हमारी सरकार जो है वो माहौल को नरम करेगी और लोगों को आज़ादियां देगी।
कोनो तारो, कोनो तारो कहता है कि the government of Japan is seriously considering joining India's UPI payment system. आप समझिए, यहां से आपको जापान पैसा भेजना है, जापान को यहां पे पैसा भेजना है, किसी को भी ट्रेड है, फट से UPI से पैसा भेजा।
No problem, seamless transfer of money. वो बैंक शैंक जाना ये सब, वो सब कहानी खत्म की फॉर्म साइन करो, फिर अच्छा ये, फिर ये बना के ये कागज, फिर ये सब बंद हो जाएगा। जिस जिसके साथ, आई थिंक सिंगापुर के साथ if I am not mistaken already sign हो चुका है और कई देशों के साथ हो चुका है। जापान का
अहम यात्रा है, G-7 के शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ये इसलिए भी और भी ज़्यादा खास रहने वाला है क्योंकि इस साल जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है वो भारत के पास है और जो G-7 है वो भी जी ट्वेंटी का हिस्सा है। ऐसे में प्रधानमंत्री के पास ये जो यात्रा है एक तरह से मौका है इन नेताओं के साथ विचारों के आदान प्रदान करने का। जिस तरह से अपने वक्तव्य में भी प्रधानमंत्री ने कहा है कि दुनिया के सामने इस वक्त जो चुनौतियां हैं उनके साथ सामूहिक रूप से मिलकर उन चुनौतियों से लड़ने का जो एक मौका प्रदान करती हैं इस तरह की मुलाकातें। और यहाँ पर प्रधानमंत्री की जो द्विपक्षीय वार्ता होंगी विभिन्न नेताओं के साथ, उसमें इन चुनौतियों से कैसे पार पाया जाए, किस तरह से इन चुनौतियों से लड़ा जाए, उसे लेकर विस्तृत बातचीत होगी प्रधानमंत्री की। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन देशों की यात्रा पर आज पहुंचे हैं और यात्रा के पहले पड़ाव पे वो जापान।
आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।